नमस्कार साथियों, gaamram में आप सबका स्वागत है। और हमने एक पिछला विश्लेषण किया था, ओवरऑल विश्लेषण था, जिसमें लगभग जो मार्जिन है वो हमें लग रहा था कि 3000 के आसपास कोई भी जीतने वाला है, वो 3000 के अंदर अंदर रहेगा। कई सारे समीकरण हैं, जो समीकरण अगर बीजेपी के पक्ष में गए तो Kuldeep bishnoi जीतेंगे या bhavay bishnoi जीतेंगे, और अगर वो समीकरण कांग्रेस की तरफ जाते हैं तो फिर 2000 या 1500 की लीड हम अपने अकॉर्डिंग जयप्रकाश की मान रहे हैं। Kuldeep bishnoi अगर जीतेंगे तो लगभग 3000 प्लस से जीतेंगे, और कुल जो जेपी है वो दो मैक्सिमम दो है, इसके आसपास उनकी जीत हो सकती है। वो आपने वीडियो देखा भी होगा, अगर नहीं देखा तो आप जाइए, जो लास्ट वीडियो अपलोड है वो पूरे विश्लेषण का है, वो आपको एक एक आंकड़ा, एक एक जो समीकरण क्या बन सकते हैं उनके अकॉर्डिंग हमने किया हुआ है। आज अभी आपके सामने तीन चूड़ियां, चूड़ी बागड़ियान, चूड़ी कलां, चूड़ी खुर्द, ये तीन गांव हैं, इनमें लगभग 7300 वोट बनते हैं सभी के, एससी बीसी और सामान्य के मिला करके। तो ये जो चूड़ी बागड़ियान है लगभग 2700 वोट सामान्य के हैं, 650 एससी के हैं, 350 बीसी के हैं। चूड़ी कलां में 1300 वोट सामान्य के हैं, 310 वोट एससी समाज के हैं और बीसी के वोट जो है वो 200 हैं। चूड़ी खुर्द यहां पर भी लगभग चूड़ी कलां के जितने वोट हैं, लेकिन सामान्य के वोट यहाँ कम है, 900 वोट हैं, 560 वोट एससी समाज के हैं और 350 वोट बीसी समाज के हैं। तो अब ये जो एक ओवरऑल 7300 वोट बने हैं, इसमें से तीनों गांवों में से कौन सी पार्टी को फायदा होने वाला है, कौन सी पार्टी है ज्यादा वोट लेके जाने वाली, वो हम चर्चा कर रहे हैं। एक बात बताता हूं आपको, ये तीनों ही गांव थोड़े खुर्द में थोड़ा कम करके, अदरवाइज ये जाट बहुल गांव है। तो यहाँ क्योंकि अब की बार का जो ध्रुवीकरण हुआ है, जाट समाज पहली बार ध्रुवीकरण में हमारा जो आंकलन है कि बड़ा एकजुट हुआ है, और इसी कारण से जो नतीजे फाइट वाले बने हैं, ये इसका बड़ा कारण है। तो हम एक बार हमने ये कर लिया कि तीनों ही गांव में 4900 के आसपास जाट वोट सामान्य वोटर हैं, एससी के तीनों ही गांव में 1520 वोटर हैं और बीसी के तीनों ही गांव में 900 के आसपास वोटर हैं। तो ये आंकड़ा कोई 20-30 का ऊपर नीचे हो सकता है, वो आप देख लेना। हो सकता है कि आप इनमें से किसी गांव से हो तो थोड़ा बहुत आंकड़ा ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन एग्जैक्ट रहेगा, कोई 20-30 का फर्क हो सकता है। अब हम बातचीत करेंगे कि इनमें से सामान्य अगर वोटरों की बात करें तो कांग्रेस इस 4900 वोटों में से कितने वोट लेके जाने की स्थिति में है। तो हमें जो लग रहा है वो ये है कि 3300 के करीब कांग्रेस को सामान्य वोट मिलेंगे। बीजेपी है, वहीं बीजेपी को लगभग 1400 वोट जो है सामान्य के मिलते हुए दिख रहे हैं। इसी प्रकार से आम इनेलो है, करीब करीब दोनों ही इन पार्टियों को 100-100 के आसपास जो सामान्य वोट है वो मिलते हुए दिख रहे हैं।
अब अगर हम एससी समाज की बात करें, एससी समाज बहुत बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका इन चुनाव में निभाने वाला है। तो कांग्रेस को जो एससी समाज है वहां से करीब 1520 है, 700 यहां लगभग बराबर बराबर से वोट दोनों ही पार्टियों को जाते दिख रहे हैं, बीजेपी को भी और कांग्रेस को भी, 700-700 के आसपास। एससी जो आईएलडी है उसकी तरफ हम कहेंगे कि 80 के आसपास, और जो आम आदमी पार्टी है उनको भी करीब आईएलडी को लगभग 40 के आसपास और आम आदमी पार्टी को 80 के आसपास वोट इस समाज से मिल सकते हैं। इसी प्रकार से बीसी की अगर हम बात करें 900 वोट है, 900 वोटों में बीसी का जो रुझान है वो ज्यादातर हमने जो देखने को मिला है वो बीजेपी की तरफ दिखाई दिया है। तो कांग्रेस को 300 के आसपास वोट मिल सकते हैं बीसी समाज के, 500 के आसपास वोट है वो बीजेपी को मिलते दिख रहे हैं, और आम आदमी पार्टी है उनको लगभग 60 वोट और इनेलो है उनको 40। इस प्रकार से ये वोट मिलते दिख रहे हैं। अभी आप ये एक बार हम इनको टोटल कर लेते हैं कि किस पार्टी को कितने वोट मिल रहे हैं। तो 33 और 7 40 और 4300 वोट, इधर 14 21 और 500 2600 वोट बीजेपी को, इनेलो को यहां 180 वोट और आम आदमी पार्टी को 240 वोट। ये वोट इन पार्टी को मिलते दिख रहे हैं। लेकिन फाइनल नतीजा आया नहीं है, क्योंकि जो सबसे महत्वपूर्ण बात है 74% के आसपास जो वोटिंग हुई है वो अब इनमें से हम, क्योंकि हमने टोटल वोट किया है, अब अगर हम 4300 का अगर हम 75 या 74 के आसपास लेके आए तो लगभग ये वोट हैं, ये 3200 वोट बनेंगे, 3200 वोट। 2600 का अगर हम 75% जो पोलिंग है वो अगर लेके आते हैं तो ये लगभग 1900 के आसपास बनेंगे। और आम आदमी पार्टी 240 है, अगर इसमें अगर 70% पोलिंग मानेंगे तो 170 वोट, और आईएलडी जिसके 180 है अगर इसके हम करेंगे 70% पोलिंग में तो 130 वोट आएंगे। अब ये जो है हमारी तरफ से फाइनल जो आंकड़ा है वो, और यहां जो फाइट है वो इन दोनों पार्टियों में है, तो लगभग जो मार्जिन है हमें ये लग रहा है कि 1300 वोटों का इन तीनों गांव में कांग्रेस प्लस में रहने वाली है।
ये हमने गांव में जाकर के लोगों से मिलकर के और जितने भी सोर्स हो सकते हैं कोई भी अच्छा विश्लेषण करने के, वो सारे मिला करके हमने आप तक पहुंचाई है। तो आप अपने कमेंट के माध्यम से क्या आप हमारी राय से इत्तेफाक रखते हैं तो आप बताइए, और अगर आपको लगे भी इसका कुछ और रुझान रहने वाला है, कोई और कोई पक्ष, कोई और ऐसा बिंदु आ गया हो इन हमारे वहां से लौटने के दौरान जिसके कारण वोट है वो इधर उधर हुए हों या हमें उस बात की जानकारी ना हो। हमने हालांकि किया एग्जिट पोल है, वोटिंग होने के बाद का ये बात है, तो आप सब साथियों की राय वो भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो अगले किसी एक और गांव के ग्रुप के साथ फिर हम आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।